तो हेलो एब्रोबन फिर से स्वागत करता हूँ आप सभी का और एक ने वीडियो में तो फाइनली काफी महीनों के बाद फिर से निकल रहा हूँ और एक ने ट्रिप में तो इस बार जारों में बैंकॉक थाइलेंड आपको पता है अभी जो है वीजा अगर कहीं सब का कुछ मतलब पैसे भी नहीं देना बस आपको पासपोर्ट लेना है फ्लाइट बुक करना है और आप बैंकॉक थाइलेंड इजी ली जा सकते हो तो यह जो पहला फ्लाइट होने बाला है नौर्टीस्ट इंडिया से क्यों इस साइट से पहले कभी इंटरनेशन फ्लाइट लिया न कुछ एराउंड 11 बज के संफिंग टाइम है फ्लाइट का रात का तो और सुबह हम सारे तीन चार बजे कासपास बहाँ पर पाँच जाएंगे बैंकॉक थाल है तो अभी निकलेंगा तो अल्मूस काफी दूर है तो अभी निकलेंगे सीधा एरपोड के लिए तो आपको मि कि डोकुमेंट्स और करेंशी वगर और इमिग्रेशन में किया का देना रहता है तो यह एले इमिग्रेशन क्लियर कर लेते हैं उसके बाद फिर सारा डीटिल सबको बता तो इमिग्रेशन के बाद सीकुरिटी सब क्लियर होगे स्टैम अगर भी मार दिया मुझे लगा पता जादा लोग नहीं होंगे फ्लाइट पर आप देख सकते कितना जादा लोग है और एक जम टाइम करें बोर्डिंग अभी स्टाड़ोग तो जब मैं बोर्डिंग पास लेने गया तो क्या पुछा कि जितना भी मेरा फ्लाइट के टिकेट थे सब उन्होंने वह आंगे पहल भात ही क्या तो मेरे पास नहीं था मैंने बोला कि मैं ज्यादा दिन तो नहीं रूँगा मेरा एक टाइप का ट्रांजीट है थाइलेंड में तो इसके वाज़े से वो लोग मान गये तो और मान के फिर बोर्डिंग पास दे दिया तो बाद में मैंने सुचा कि यहाँ पर अ अब केरी करो अपने साथ एक तो है फ्लाइट टिकेट आने जाने का जो आपके पास है उसके बाद थाई भात आप अपने साथ ले लो क्योंकि अगर यहाँ नहीं पूछते तो बैंक ओफ जाने के बाद तो मतलब पूछ सकते हैं तो इसलिए मैंने ले लिया है तो यह दोन आपके फ्लाइट का नाजारा कैसा रहता है रात के जो फ्लाइट होते है बहुत स्पेशल होता है यह रात पर आप निकलते हो किसी कंट्री से और जब सुबहात है तो पहली बार अभी बैंकोग धाइलेंड देखते कैसा है तो सारे तीन वाजे हम पहुच गए अभी बैंक होता है मतलब अचले में जाने के लिए तो जब फmostाओ अब लेट हो जाये तो फिर होस्टल निकलेंगे और बकि अभी पहुच गयए तो सिम कट पहले ले ले तो मतलब लेता हो, इंहिएशन क्लियर करके पुर सिह कट देखिएंगी किरा रेट कैसा The तो अभी पहले immigration क्लियर करके बता था फिर आपको immigration में क्या क्या पुछते हैं तो हो गया immigration फाइनली बहुत ही easy था बस पुछा कि आपके पास return ticket है क्या तो मैंने सोचा कि इसे इंडिया जाने का ticket वांग रहे तो मैंने बहुत दिद रहा पर वो मेरा दूसरे country से था तो बोला यह नहीं थाइलेंड से exit करने का ticket होना चाहिए तो मैरा थाइलेंड से exit करने का ticket था वो दिखा दिया मैंने फिर वो देखके उनलों ने stamp मार दिया कोई भी currency के बारे में नहीं पुछा प्रस वो टिकेट देके stamp मार के दे दे तो यह है ज अगर मेट्रो पकरके हम अपना होस्टेल चलेंगे यहापर आपको देख सेके SIM card बगर मिल जा रहा है तो यही से देखता हूँ अब जो अच्छे rate में मिल जाता है तो फिर ले ले लेता हूँ तो SIM card भी ले लिया हूँ और अभी तो सुपह हो गया तो टेक्सी अबर मिल रहा है बसेस भी मिल रहा है पर थोड़ा कन्फूजिंग है बहुत तो मैं सुचा कि Metro ही देख लेता हूँ क्योंकि Metro मैं पहले से देखके आया हूँ तो बुसी का gate डूंड रहा हूँ आगा जाना है आगे आके जो है इधर से 15 नमबर के पास पंदरन नमबर गेट के पास अपको इधर मिल जाएगा यह से डिल आनप पंदर नंबर मेट्रो के पास तापको यहादर इधर समने ही यहापर पीछे बोड और शायद यही से यह फिर आगे से एक पर देख लेता होगे यही से जो आपको आगे जाना है कि इधर काई बोड दिया हुआ जाने के लिए ले लिया वाई टिकेट बीस हाथ का है यहाँ के जीर देखाओ ओरा दॉन्यों इंटरनेशनली अरपर्ट का जीर दिख रहा है यहाँ